इसको एक इतनी खतरनाक ला इलाज बिमारी है जिसका हमारी इंडिया के अंदर कोई ट्रीटमेंट नहीं है और इस बच्चे के इलाज के लिए 17 क्रोड रुपए का इंजक्शन है सर और दूसरा इसके इलाज के लिए हर महीने कम से कम 10,000 रुपए का खर्चाता है और मैं एक नाई की छोटी मोटी दुकान चलाता हूँ और जिसकी वज़े से मेरे सीर के उपड़ कम से कम एक लाख रुपए का कर्ज भी हो गया है मापयां दे नाण बैड़ते बैठा ए मासूम बच्चा फरीद है जसनू अजही बिमारी लगी जस्ता पार्त वेच कोई इलाज नहीं इस दा इलाज सिर्फ अमेरिका दे वेच है दस्तिय की इस बच्चे दे एक टीका लगेगा जस्ती कीमत स्तारा क्रोड है ओ भी अमेरिका दे वेच फिर किते ला इलाज बिमारी इस दा पिछा छड़ेगी एपीड तो परिवार हर्याना दे यम्ना नगर दे पेंड बुडिया दा रहन वाला परिवार दे कोण होन एक भी पैसा नहीं हर महीने दास हजार दा खर्चा हो रहा पीजी आई वालेया ने वी हथ खड़े कर दे करदी हालत वी काफी खास्ता है दस्तिय की मासूम बच्च साल इस बच्चे दी उमर है पहली क्लास दे वेच पड़दा है स्तारा क्रोड दा टी का अमेरिका दे वेचे इस दे लगेगा फिर किते जाके ला इलाज बिमारी इस दा पिछा जटेगी दस्तिय की पार्त वेचे इस दा कोई इलाज नहीं और करदा खर्चा जेड़ा हुन बड़ी मुश्कल दे नाल हो रहा क्योंकि परिवार पहला ही करजा ले चुकिया जस करके होन बड़ा ओखा इस करदा गुजारा हो रहा ताहनों दस्तिय की छोटा बेटा जो इस मजदूर दा उसनों भी इस प्यान के बिमारी दे लच्छन पैदा होन लग पहने ताहनों द पीर्थ परिवार दे वलों लखा दा करजा लिया गया इलाज करवाया जा रहे हां पर पीजी आई वाले ने वी हथ खड़े कर दे ने ताहोन दर्द अर्गिया ठोकरा खांदे लई ए पीर्थ परिवार मजदूर है लोका तो समा सेवियां तो सहायता दी अपील किती गई दुखते हैं मेरा नाम साइज़ाद है और ये मेरा बेटा है इसका नाम फरीद है इसको एक बीमारी है डियूशन मस्कुलर डिष्ट्रोफी डी-एमडी जिसका हमें छे साल के बाद पता लगा ये बच्चा पहले स्कूल जाता था पढ़ता था खेलता था और छे साल के बा सरकारी दफ्तरों में मेर मदन चोहान विदायक घंसामदा सरोड़ा सिख समंत्री कमरपाल गुजर जी के पास सब जगा गूम के आ गया और इस बच्चे के इलाज के लिए 17 क्रोड रुपय का इंजक्शन है सर और दूसरा इसके इलाज के लिए हर महीने कम से कम 10,000 रुपय का कर्च आता है और मैं एक चोटी मोटी दुकान चलाता हूं और जिसकी वज़े से मेरे सिर के उपर कम से कम एक लाख रुपय का कर्ज भी ओ गया है और इसके बाद मेरे एक छोटा बेटा है जिसकी उमर भी ड़ए साल है और मैंने उसके भी रिपोर्ट कराई ती तो उसमें तो बोल रहे थे कि इसका पाँच साल के बाद पता लगेगा अशली और मेरी सरकार से आज जोड की यह इन्ती है कि इस बच्चे की जिंदगी बचाई जाए और हमारी साहता की जाए किया बेटे को क्या समस्य ओती है किस तरीके की परशानियां देखने को मिल रही है दर में बूत परशान न ही सबच्चे के चल कि इसकता विचारा इस तरीके के हलात है घर का गुजर बसर कैसे हो रही है वसो अरी इसी तरो अजक्ट अजसे लेगे में, और लॉंडरी रगेने सहरू